किसी भी competition में यह फरक नहीं पड़ता कि आपने कितनी महनत की फरक इस बात से पड़ेगा कि आपके दोस्त आपके बाकी लोग कितनी महनत पूट इन कर रहे हैं आपको पता है यहाँ पर लोग जो है न 14-14 गंटे पड़ाई कर रहे हैं with a proper study plan और यहाँ पर आप यह सोचरों कि भाई मेरे छे गंटा हो जाएं नहीं यार अभी का ही तो टाइम है अपने आपको प्रूफ करने के लिए अभी का ही तो समय है आपने आपको करने के लिए नहीं यार मैं किसे से कमने इस आटेम में पात होना है बात कदम तो भाई planning बना जाते सही थी वादा कर दो कि यार अब मैं पढ़ूँगा अब मैं फोडूँगा चाहे कुछ भी हो जाए अपनी जीजाल लगा दूँगा क्योंकि रिजल्ट के दिन एक चीज नहीं होनी चाहिए और वो है रिग्रेट यार और उस दिन मुझे यह नहीं लगना चाहिए कि काश थोड़ा सा मैं पढ़ लेता उस दिन मिटा कर काश बुलेना तो देख लेना आज ही कसम खाओ आज इसे ही पढ़ाई चालू करो क्योंकि कुछ ही छण बचा है कुछ ही समय बचा है आपके एक्जाम्स के लिए और अपने आप से वादा कर दो यार कि जब रिजल्ट आ कर दो